मूवी की शुरुआत में हम जूनियो को देखते हैं जो लाइव स्ट्रीमिंग कर रहा होता है। तभी उसका एक दोस्त उसे बताता है कि शहर में शायद कुछ हो रहा है, तुम जल्दी टीवी ऑन करो। तभी जुनियो टीवी चलाकर देख ही रहा होता है कि उसके घर के आगे से कुछ लोग चिल्लाते हुए भागते दिखाई देते हैं। जब जुनियो अपनी बालकनी का दरवाजा खोल के देखता है तो बिल्डिंग के सभी लोग भाग रहे होते हैं। तभी वहाँ पे एक जोरों का धमाका होता है और उसी बीच में एक छोटी बच्ची अपनी माँ को आवाज लगा रही होती है। तभी उसकी माँ आती है और उसे गले से लगा लेती है। असल में वह एक ज़ॉम्बी होती है और वह अपने ही बेटी को काटने लगती है। जुनियो बालकनी से ये सब देख रहा होता है। तभी उसके दरवाजे पर कोई आता है और उसके दरवाजे को जोर जोर से पीटने लगता है। जब जुनियो दरवाजे के होल से देखता है तो वहाँ पे कोई नहीं होता है। तभी जुनियो चुपके से दरवाजे को खोलता है कि एक आदमी उसके घर में जबरदस्ती घुस जाता है जिसका नाम सैकचुल है। जुनियो सैकचुल को अपने घर से निकालने की कोशिश करता है लेकिन वो नहीं निकलता है। सैकचुल कहता है कि बाहर सब ज़ॉम्बी बन रहे हैं और मेरे घर में मेरा भाई भी ज़ॉम्बी बन गया है, बस मुझे तुम अपना एक बार बाथरूम यूज करने दो, उसके बाद मैं यहाँ से चला जाऊंगा। और जुनियो भी मान जाता है और उसे जाने देता है। तभी जुनियो के टीवी पर संक्रमित लोगों के लक्षण को बताया जा रहा होता है। न्यूज में बताया जाता है कि संक्रमित लोग जोर से चिल्लाते हैं और उसका मुख्य लक्षण है आंखों से खून निकलना और नरभक्षी व्यवहार करना। ये न्यूज सुनते ही जुनियो काफी अलर्ट हो जाता है और चुपके से एक चाकू को निकाल लेता है और सैकचुल के बाथरूम से आते ही उसे घर से निकल जाने को कहता है। तभी सैकचुल के आंखों से खून निकलने लगता है और वो धीरे धीरे ज़ॉम्बी में बदलने लगता है। अब सैकचुल पूरी तरह से ज़ॉम्बी बन जाता है और जुनियो को काटने लगता है। तभी जुनियो किसी तरह से उसे अपने घर से बाहर निकाल देता है और दरवाजे के पास फ्रिज को लाके रख देता है ताकि कोई दरवाजे को तोड़ ना सके। जुनियो एक गेमर यूट्यूबर होता है। तभी वो सोशल मीडिया पे एक फोटो को डाल देता है जिसमें वो लिखता है कि यहाँ पे कोई फंसा है। जब जुनियो रात को सो रहा होता है तभी उसे किसी लड़की की चीखने की आवाज सुनाई पड़ती है। जब वो बालकनी से नीचे देखता है तो एक लड़की जो पुलिस है वो ज़ॉम्बी को मारते हुए भाग रही होती है। तभी उसके गन में सारे बुलेट खत्म हो जाती है। जब वो गन में बुलेट को डाल रही होती है कि तभी उस पर एक ज़ॉम्बी अटैक कर देता है। तभी वहाँ पर बहुत सारे ज़ॉम्बी आ जाते हैं और उस लड़की को काटने लगते हैं और जुनियो ऊपर बालकनी से ये सब देख रहा होता है। तभी उस लड़की को सभी ज़ॉम्बी घसीटते हुए ले जाता है जहाँ पर बहुत सारे ज़ॉम्बी होते हैं, लेकिन जुनियो को उस लड़की का दर्द बर्दाश्त नहीं होता है और वो चिल्लाते हुए सभी ज़ॉम्बी को अपनी तरफ बुलाने लगता है, लेकिन फिर भी सभी ज़ॉम्बी उसे खींचकर अंदर ले जाता है। इधर जोर जोर से चिल्लाने के कारण जुनियो के दरवाजे पर कोई ज़ॉम्बी आ जाता है और उसके दरवाजे को पीटने लगता है। थोड़ी ही देर बाद वह ज़ॉम्बी दरवाजे को तोड़कर अंदर आ जाता है, लेकिन फ्रिज होने के कारण वो वहीं पे अटक जाता है। तभी जोनियो फ्रिज को दरवाजे की तरफ धक्का देने लगता है, लेकिन तभी ज़ॉम्बी फ्रिज को जोर से धक्का मारता है जिसके कारण से जोनियो सीधे बालकनी में जाके गिरता है। तभी जोनियो खुद बालकनी से जाके लटक जाता है और जब ज़ॉम्बी उस पर अटैक करने आता है तो वो नीचे झुक जाता है और ज़ॉम्बी सीधे बिल्डिंग के नीचे गिरता है और जूनियो बालकनी से लटका उस ज़ॉम्बी को देख रहा होता है कि तभी वहाँ पे बहुत सारे ज़ॉम्बी आ जाते हैं, लेकिन जोनियो बिल्डिंग के काफी ऊपर लटका होता है, इसलिए ज़ॉम्बी उसे कुछ नहीं कर पाता है, लेकिन सभी ज़ॉम्बी उसे देख लेता है। तभी जोनियो ऊपर आता है और अपने टूटे हुए दरवाजे को ठीक करता है। तभी ऐसे ही कई दिन बीत जाते हैं और जोनियो का लगभग सारे खाने पीने का सामान खत्म हो चुका। फिर भी जोनियो ज़ॉम्बी से बचने के लिए बालकनी के सभी दरवाजे और खिड़की को पूरी तरह से ढक देता है ताकि कोई ज़ॉम्बी उसे देख ना सके। तभी वो घर का आखिरी बचा खाना खाता है और टीवी पे बकवास न्यूज सुनने के कारण टेबल पे रखे पानी की बोतल को गिरा देता है। तभी जोनियो पानी पीने किचन में जाता है, लेकिन किचन के नल में पानी नहीं आता है और उसे टेबल पे गिरा पानी को ही पीना पड़ता है। तभी उसके अगले दिन उसके मॉम डैड का एक वॉइस मेल आता है और वह उसे कांटेक्ट करने के लिए फिर से बालकनी से जाके लटक जाता है और सिग्नल को मिलाने लगता है। और इधर नीचे बहुत सारे ज़ॉम्बी उसे देखकर जोर जोर से चीखने लगता है और जोनियो बहुत सारे ज़ॉम्बी को देखकर डर के मारे रोने लगता है। तभी वो फैसला करता है कि वो अब अपनी जान देगा। तभी जोनियो खुद को रस्सी से लटकाकर मारने लगता है कि तभी उस पर कोई लेजर लाइट दिखाता है और वह उसे ये नहीं करने का इशारा देता है। लेजर लाइट को देखते ही जोनियो किसी तरह से रस्सी को तोड़कर नीचे कूद जाता है। तभी जोनियो रोशनी की तरफ देखता है तो उसे सामने वाले बिल्डिंग में एक लड़की दिखाई पड़ती है जिसका नाम योविन है। तभी वे दोनों एक दूसरे को हाय बोलते हैं और अपने अपने दरवाजे को बंद कर लेते हैं। इधर जोनियो खुश हो रहा होता है कि कोई तो इस बिल्डिंग में जिंदा है। तभी रात को बारिश होने लगती है और जोनियो कुछ बर्तन को बालकनी में लाके रख देता है ताकि उस पानी का इस्तेमाल कर सके। इधर योबिन भी कुछ बर्तन और प्लांट को बालकनी में रख देती है और बैठकर अपने टेलीस्कोप से सामने वाले बिल्डिंग को देखने लगती है। तभी उसे आठवीं मंजिल पर एक भी ज़ॉम्बी नहीं दिखाई पड़ता है। इसका मतलब आठवीं मंजिल पूरी तरह से सेफ है। तभी सुबह होते ही योबिन जब जूनियो से बात करने के लिए उसे हाय करती है तो वह देखती है कि जूनियो ठीक से खड़ा भी नहीं हो पा रहा है। तभी योबिन उसे पूछती है क्या तुम भूखे हो, और जूनियो हाँ कर देता है। तभी योबिन एक बॉल में रस्सी को बांधकर जूनियो की बालकनी की तरफ फेंकती है, लेकिन वो बॉल बिल्डिंग के ग्राउंड में ही जाके गिर जाता है। जिसके बाद जूनियो एक रोबोट में रस्सी को बांधकर यूबिन की तरफ भेज देता है और यूबिन उस रस्सी को अपने बालकनी के ऊपर बांध देती है और एक बॉक्स को जूनियो की तरफ भेज देती है जिसमें होता है कुछ खाने पीने के सामान। जूनियो कई दिनों से भूखा होने के कारण उसे जल्दी जल्दी खाने लगता है और वो खाते खाते यूबिन को थैंक्स बोल ही रहा होता है कि तभी उसे कुछ दिखाई पड़ता है। तभी वह इशारों से यूबिन को कुछ नीचे देखने को कहता है। जब यूबिन नीचे देखती है तो वहाँ पे एक ज़ॉम्बी रस्सी को पकड़कर ऊपर देख रहा होता है। ये वही रस्सी है जो यूबिन ने बॉल में बांधकर जूनियो की घर की तरफ फेंकी थी। तभी ज़ॉम्बी जोर से रस्सी को खींचता है और यूबिन टेबल से टकरा के बेहोश हो जाती है और ज़ॉम्बी रस्सी को पकड़ते हुए बिल्डिंग पर चढ़ने लगता है। इधर से जोनियो ड्रोन की मदद से ज़ॉम्बी को डराने की कोशिश करता है। तभी ज़ॉम्बी ड्रोन को तोड़ देता है और पीछे मुड़कर जोर से हंसता है। उसके बाद वो फिर से बिल्डिंग पर चढ़ने लगता है और अब वो यूबिन की बालकनी तक पहुंच जाता है। तभी यूबिन सही समय पे आके उस ज़ॉम्बी को हाथ को काट देती है। तभी इधर से जोनियो यूबिन को लिखकर बताता है कि हिम्मत वाली बनो। तभी इधर जोनियो सोच रहा होता है कि वो बस इतने खाने से जिंदा नहीं रह पाएगा। तभी वो पूरी तैयारी से घर से बाहर निकल जाता है और अपने पड़ोसी के घर में घुस जाता है, जहाँ पे एक लेडी बेड पर मरी पड़ी होती है और वह उसे नजरअंदाज करते हुए घर में रखे सारे खाने पीने के सामान को बैग में रख लेता है। तभी उसे वहाँ पे वॉकी टॉकी मिलता है और वो उसे भी उठाकर अपने बैग में रख लेता है और जाते जाते उस लेडी को देखने जाता है कि तभी पीछे से उस पर एक ज़ॉम्बी अटैक कर देता है। जोनियो किसी तरह उस ज़ॉम्बी से बचकर भागता है और अपने घर आ जाता है। तभी चुराकर लाया खाना खुद भी खाता है और एक बॉक्स में कुछ खाना और एक वॉकी टॉकी को रखकर यूबिन के बालकनी की तरफ भेज देता है। जब ये दोनों वॉकी टॉकी के द्वारा बात कर रहे होते हैं कि तभी सारे ज़ॉम्बी बिल्डिंग में घुसना शुरू कर देते हैं और ये देखकर ये दोनों काफी शॉक्ड हो जाते हैं। तभी ये दोनों अपने अपने बिल्डिंग को छोड़ने का फैसला करता है और सारे जरूरी और इम्पोर्टेंट सामान को अपने बैग में रख लेता है। और घर से निकलने से पहले यूबिन जूनियो से पूछती है, क्या हम जिंदा बच पाएंगे? जिस पर जूनियो कहता है, मैं जिंदा रहना चाहता हूँ। तभी यूबिन रस्सी को दरवाजे से फंसाकर बालकनी से नीचे कूद जाती है और ज़ॉम्बी को मारते हुए वहाँ से भागने लगती है। और जोनियो ऊपर से यूबिन को ज़ॉम्बी से लड़ता हुआ देख रहा होता है और कहता है, आखिर ये कितनी खतरनाक लड़की है। इधर यूबिन अकेले ही सारे ज़ॉम्बी से लड़ रही होती है कि तभी उसे एक गन दिखाई देता है जो उस पुलिस वाले की थी। तभी यूबिन ज़ॉम्बी को मारते हुए वहां जाती है और उस गन को उठा लेती है, लेकिन तभी उस पर एक ज़ॉम्बी अटैक कर देता है और उसे काटने लगता है। तभी वहां पे जूनियो आ जाता है और उसे बचा लेता है और उसे लेकर एक बिल्डिंग में घुस जाता है जहां के मेन गेट को जूनियो बंद कर देता है। तभी वे दोनों लिफ्ट से आठवीं मंजिल पर पहुंच जाता है और घर के अंदर जाने के लिए वहां के दरवाजे को खोलने की कोशिश करने लगता है। तभी वहां पर भी बहुत सारे ज़ॉम्बी आ जाता है, लेकिन वहां पर एक मास्क मैन आकर उन दोनों को बचा लेता है। तभी यूबिन हथियार लिए उस मास्क मैन से पूछती है, तुमने मुझे क्यों बचाया? जिस पर मास्क मैन कहता है, क्या तुम वो नहीं जो मदद के लिए चिल्ला रही थी? जिसके बाद मास्क मैन उन दोनों को खाने के लिए कुछ सामान देता है और कहता है, जब तक बचाव दल यहाँ नहीं आता है तब तक तुम दोनों यहाँ रह सकते हो। बचाव दल का नाम सुनते ही ये दोनों काफी शॉक्ड हो जाते हैं, क्योंकि इन्हें नहीं पता होता है कि कोई बचाव दल भी है जो लोगों को रेस्क्यू करके सुरक्षित जगह पे पहुंचा रहा है। तभी जोनियो यूबिन के गले लगकर कहता है, हम बचने वाले हैं। तभी यूबिन उस घर में लगे एक फोटो को देख लेती है और मास्क मैन से पूछती है, क्या तुम्हारा कोई बच्चा भी है? जिस पर मास्क मैन कहता है, नहीं, लेकिन आज दो बच्चे आए हैं। तभी जूनियो टेबल पर ही बेहोश हो जाता है और यूबिन भी धीरे धीरे बेहोश होने लगती है। जिसके बाद मास्क मैन जूनियो के हाथ को बांध देता है और यूबिन को घसीटते हुए अपने बेडरूम में ले जाता है। तभी सीन आगे का दिखाया जाता है, जहाँ पे वह मास्क मैन यूबिन के हाथ को बांधकर उस रूम को बाहर से लॉक कर देता है और उसी रूम में एक ज़ॉम्बी फीते से बंधी होती है जो उस मास्क मैन की वाइफ होती है। और बाहर से वह मास्क मैन जैसे जैसे उस फीता को ढीला करता जाता है वैसे वैसे उसकी वाइफ यूबिन के करीब जाकर उस पर हमला करने लगती है। तभी इधर जोनियो होश में आ जाता है और मास्क मैन को गन पॉइंट पर रखकर यूबिन को छोड़ने को कहता है। तभी मास्क मैन दरवाजे को खोलता है तो उसकी पत्नी उसी पर हमला कर देती है और यूबिन पूरी तरह से सेफ होती है। तभी यूबिन उसी गन से मास्क मैन और उसकी पत्नी को मार देती है और गन लेकर जूनियो के पास आती है और कहती है मुझे मार दो। पहले तो जोनियो उसे मना कर देता है, लेकिन इन दोनों के पास कोई रास्ता नहीं होता है भागने का, इसलिए जोनियो उसे शूट करने के लिए तैयार हो जाता है। तभी इन दोनों को हेलीकॉप्टर की आवाज सुनाई पड़ती है। जब ये खिड़की के पास जाके देखता है तो हेलीकॉप्टर बिल्डिंग के पास में ही होता है। तभी ये दोनों हेलीकॉप्टर के लिए छत की तरफ भागने लगते हैं, लेकिन रास्ते में इसे बहुत सारे ज़ॉम्बी मिल जाते हैं जो इसके पीछे वो भी छत की तरफ दौड़ने लगते हैं और ये दोनों भागकर छत पर आ जाते हैं, लेकिन इन्हें यहाँ पे कोई हेलीकॉप्टर नजर नहीं आता है। तभी छत पर सारे ज़ॉम्बी आ जाते हैं और इस पर अटैक करने के लिए इसके पास आने लगते हैं। तभी जोनियो उस पर गोलियां चलाने लगता है, लेकिन उसकी सारी बुलेट खत्म हो जाती है। तभी वे दोनों को कुछ आवाज सुनाई पड़ती है। जब वे दोनों पीछे मुड़कर देखते हैं तो वहाँ पे हेलीकॉप्टर होता है जो ज़ॉम्बी को देखते ही उस पर अंधाधुंध गोलियां चलाने लगता है। तभी बचाव दल ये दोनों को हेलीकॉप्टर में बैठा के यहाँ से दूर ले जाते हैं और मूवी का एंड यहीं पे होता है। अगर मूवी का एक्सप्लेनेशन आपको पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं ऐसे ही मूवी के साथ कल शाम चार बजे।